नमस्कार दोस्तों भाईयों प्यारे किसान सातियों स्वागत करता हूँ आप सभी का इंफटेक फार्मिंग लिडर चेलाल पर किसान सातियों सबसे पहले तो आज आप सभी किसान भाईयों से माफी मंगूगा क्योंकि लेट बहुत हो गया हूँ वीडियो बनाने में उसका मे लेता हूं तो किसान साथियों कुछ लाइव वीडियो भी मैंने भी मंगवाए हैं वहां से हमारी शायापुर मंडी से सुन्दलाल जी के यहां से गुरुकरपावले के यहां से लाइव वीडियो आपको लास्ट में देखने को मिलेंगे और किसान साती हो अप सभी किसान भायों सम्हापि चाहता हूं क्योंकि आज बुखार है हलका सा रात को बुखार आ गया था तो उसी करण से फ्वूणवारी हो तो शरीर हो गया है इम्मूनिटी थोड़ी ची कमजोर हो चुकी है तो बोलने में भी थोड़ी सी दिक्कत आईगी तो आप जो है यानि कि accept कर लीजिएगा वीडियो को किसान सातियों आज दिनांग हो चुकी 3 जनवरी 2023 दिन हो चुका है मंगलवार का समय हुआ है पोना एक बजे हैं 12 बच के 40 मिनिट एक में मात्र 20 मिनिट की देर और एक बजे के लगबग आपको वीडियो देखने को मिलेगा किसान सातियों आज हम बात कर लेते हैं मद्वर्तेस की सबसे बड़ी मंडी इंदोर की चोहित्रा मंडी और शायापुर मंडी दोनों मंडियों के फाइनल भाव के वीडियो की यानि प्याज में आज तेजी रही या फिर से चाया मंदी का महूल आलू और लसुन की क्या पोजिशन है आए जनते इस वीडियो के मात्यमशे किसान भाई हम सबसे पहले शायापुर मंडी की बात करेंगे शायापुर मंडी में किसान सात्यों देसी प्याच की अगर आवक की बात करूँ तो 5000 पेकेट नए प्याच की अगर बात करूँ तो 2000 पेकेट टोटल मिला के 7000 पेकेट लसुन के अवक की अगर बात करूँ तो 26-3000 पेकेट आलू के अगर आवक की बात करूँ किसान सात्यों तक हमारा जो पुख्रा जे वह एक हजार आट सो नोसो एक हजार तक जा रहा है सोना सिफसा हमारा ग्यारा सो बारा सब्सक्राइब है तो यह तो गई किसान सा ट्ändig a दिभा मैं लेकिन आज से फिर प्र पूरे भालत के अंदर प्याज में नर्मी देखने को मिल रही लेकिन एक्सपोर्ट में तेजी है अब इसका क्या मलूग क्या कारण है तो किसान साथियों सबसे पहले हम लसुन की बात करेंगे देशी लसुन और देशी ही आती शाया प्रमंडी में जीटी उटी नहीं आती है तो किसान किसान साथियों बात कर लेते हैं देशी प्याज की बेहत कम भाव बचा है देशी प्याज का देशी प्याज में आज उपर में टॉप कॉलेटी एक लोट बारासों का गया है और एक लोट साड़े इसके बाकि पूरी मंडी में संदाट चाहिए हुआ है भावण जो खादू है किसान साती वह जा रहा है परती कट्टे के हसाब से गुलति हमारी 2000 रूपर्ती कुंटल कर दिटाल मेडियम जसाथ smells रवर्ति कुंटल तकzeigt passa वह आजे जाहे हम pouring प्रतिकुंटल टक किसांसात्यों हम दो-चार-10 लोट की अगर बात करें तो तो किसांसात्यों यह थी जानकरी हमारी पे तिशेतिश अर पेकेट पेकेट पुई तो यह गिसानन साथीर के खाना की त one के लासे मरें पॉटी पीफालु 75 पेकेट पुराने की पुराने बुर्य मत्र Inde रुपए बाकी आट रुपए तक लगा के बारास दक सो नाट तो रुपह से लगा के तेचा तो रेट तो उतर चुका है पिर भी ठीक है रेट अब ते मिल रहा है अभी जिन जिन खिसान रह बहुत कम लोग देखते हैं इसलिए हैं किसान ही हमारे वीडियो को पसंद नहीं करते हैं वीडियो कम देखते तो फोड़ासा वीडियो नहीं पहल देखते थे सले लोग देख्ते थे सब्सक्राइब दो यह तो यह तो यह किसांती हो हमारे आलु की और लसुन की जानकरी नया प्याज हमारा किसांते हो इंदोर की चोईत्रा मंडी करें तो नए प्याज किसांसाति यो इंदोर की चोहत्रा मंडी में 1775 रुपर टक्षोरा एक आदला 18 सो रुप है देशी प्याज कि अगर बात करें किसांसाति यो तो हमरा जो देशी प्याज यह उसमें यह जादा वह नहीं है देशी प्याज किसांसाति हमरा बारा तेरा रुपर तक ही जा रहा है तो यह ती किसांसाति यो जानकरी अच्छी लगी हो आपको घर बेठे जानकरी दी गई आज को आज आपको जानकरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट करें पहली बार विजिट के तो चैनल को सब्सक्राइब करें आप सभी अन्यदा आता हूं का बहुत बहुत धन्यवाद जय जवान जय किसांस जय हिंज वरात वंदे मात्रव मिलते हैं किसांसाति कोई खुए योवर्ल्य वरग का कोई हैक्ति वेक्टी हो अंगर ब्लोग पर विश्वास रखता वाव ब्लोग चैनल देखता हो तो हमने ब्लोगिंग ब्लोग चैनल किया देवडा ब्लोग हिसा बांगलादेश इंप्पोर्ड एक्सपोर्फ कि मिअ कल 2023 जनुवर आतुल एक लिए पांच बाडोर हो गया कुझा बम्बबर मेंुक्त हेली और पता नहीं क्या नामें उसका युक्त हो और यह रही यह कोई सा बड़भ है यह उंत में घर कि बाद कर रहा हूँ उसके रहा है कि एका पोद्मनेल में डेक रहे हैं, ग्यारा ट्रका Excport किया गया है और बैलेंस में 0 ट्रक कर रहा है किसा इत्वी ओ यह गर मैं बात करो किसा साथ्यू लिए आसे मिडिया मोटा पर एक्श्पपोट किया तो वह बत्तिस्ट से चोति vient को सब्सक्राइं के इत्वर्ति ने में 16 17 18 इरे मोटा इस सुपर मोटा ये नहींगा सकते कि बहुत ज़styरेमस उपर वला प्याज वह नहीं जा रहा है मनला इसलम बोलते हैं इसलbok लुज जा biography असमाज सकते इस बात से कि पंद्राव 55 2000 रुपी में खनी था रहा है पंद्रा सो रुपे की जो है बचत लिया पारी लोग कर रहे हैं तो यह तो गलत एक सरा सर गलत है तो खिसान भाईयों को उसे लूट रहे हैं और उधर कमा रहे हैं बढ़िया कमा रहे हैं इसमें कोई दोमत की बात नहीं है अब हम बात करें किसाण सात्यूं हमारा मीडियम मोटा माल है वो भी इसी रेड़ में जा रहा है उक्सिक का नहीं पियाल है घरति साथ सा ед generate प्रतिक कीज़rukt से इसको के सकते हम 32-33 प्रतिक किलो यानि कि एक कुंटल पर यह सीधा सटड़ में तेरा उरुपे 14 रुपे जो फ्याज खरीथा जा रहा है तेरा चुर्पर मालने अब 15 रुपे और यह जा रहा है 32 रुपे 30 रुपे कि यहनि 34 रुपे 32-34 प्रतिक किलो के इसाफ से और खरिदा जा रहा है 14 प्रतिक किलो यह नहीं कि 20 रुपए बचत हो रही है इस पर बीस रुपए में यह मान के चले 500 रुपए का भाड़ा कार दीजिए 500 रुपए अधर कार दीजिए इसके बाद में भी किसान साथियों एक किसान सातियों आपके साथ नाइसापी हो रही है आप खुद देख लीजिए मैं ज्यादा खुछ नहीं बोलूँगा वीडियो पसंद आया आपको तो वीडियो को लाइक और कमेंट करें चैनल में पहली बार विजिट के तो चैनल को सब्सक्राइब करें आप सभी किसान पान्स तो पंद्रा पांचो भी 223 ऊंड़ीख गदर्शाओन वींद्धा पांचो-पारब्स झाल झाल